इस वीडियो में हम बताने वाले हैं जब हम Z5 चला रहे होते हैं तो उसमें इस तरह का एक दिक्कत आती है इरर आता है Something went wrong रेट्राइ करके तो इस वीडियो को कैसे fix किया जा सकता है इस वीडियो में बताएंगे तो वीडियो को एंट देखें वीडियो अच्छे लगी तो लाइक एंट चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजेगा इस इरर को fix करने के लिए सबसे पहले हम Z5 एप को open करेंगे इस तरह से हमारा Z5 एप open हो चुका है बेसिकली आपको कभी कबार जो है something went wrong का error आ जाता है यह error क्यों आता है उसको समझेंगे उसके लिए आपको सोच तो यह सम देखना है कि आपका internet connection के इस तरह का चल रहा है या फिर आपको internet connection चल भी रहा है या नहीं basically कई बार ऐसा होता है कि हमारा जो internet connection हो connecting नहीं होता है यहाँ पर मेरा फिलाल अभी connected है लेकिंग कभी का बार अगर connected ना हो तो इस तरह का जो issue इस तरह का जो problem है ओ आ सकती है तो यह तो बात होगे internet की अगर अभी भी आप जीफायो application चला रहे और अभी भी दिक्कत आ रही तो आपको करना क्या है जीफायो application का f info निकाल लेना है अलग-अलग mobile device में अलग-अलग तरीके से f info निकाला जाता है यहाँ पर अगर आपके पास real में या फिर samsung के डिवाइस है तो इसमें आप सेम प्रोसेस करेंगे जो भी application या फिर जीफायो के application पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर निकाल लेना है और उसके बाद आपको यहाँ पर जो है इसका डेटा को क्लियर यहां से कर लेना है हम इसका डेटा यहां से क्लियर करेंगे data clear करेंगे catch अपने आप clear हो जाएगा और इसके बाद हम फिर से एक बार अपना जो है 35 का application open करके देखेंगे आपकी जो problem है 100% solve हो जाएगी आपकी जो problem है फिक्स हो जाएगी जो error है वह वह से हट जाएगा अगर अभी भी आपकी जो दिक्कत हो हट नहीं रहे तो comment box में मुझे जरूर बताई कहाँ पर दिक्कत आ रहे मैं आपको और भी solution दूंगा वीडियो अच्छे लगे तो लाइक वेम चैनल को subscribe करना ना भूले